अब कक्षा आठवीं के विद्यार्थियों को प्रश्नावली चौदह दशमलव तीन के प्रश्नों को बताने जा रहा हूँ। तो चलो देखते हैं प्रश्नावली चौदह दशमलव तीन के पहला प्रश्न क्या है। पहला प्रश्न देखो, एक समचतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसके विकर्ण चौबीस सेंटीमीटर व दस सेंटीमीटर है। ठीक है, तो समचतुर्भुज बना लेते हैं। समचतुर्भुज मतलब समलंब चतुर्भुज समझो इसको। ठीक है, समलंब चतुर्भुज। तो इस तरह से एक चतुर्भुज है जिसे हम समचतुर्भुज के कहते हैं या फिर समलंब चतुर्भुज। ठीक है, ये वर्ग जैसा रहेगा। ठीक है, यहाँ पे एक का जो विकर्ण है ये रहेगा और एक का विकर्ण ये रहेगा। ठीक है, एक विकर्ण बड़ा है और एक विकर्ण छोटा है। तो बड़े वाले विकर्ण का जो मान है वो दिया है चौबीस सेंटीमीटर और ये छोटा वाला विकर्ण है इसका मान है दस सेंटीमीटर। ठीक है, तो इस प्रश्न में क्या ज्ञात करना है, क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो ऐसे प्रश्नों को कैसे बनाया जाता है, देखो मैं आपको अब बताता हूँ। ठीक है, ये बड़ा वाला विकर्ण है और ये छोटा वाला विकर्ण है ना। तो ऐसे प्रश्नों को बनाने के लिए आपको क्या करना है, समचतुर्भुज का क्षेत्रफल का सूत्र लगाना है। तो सम चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर वन अपान टू, ठीक है, one upon two D one गुणित डी टू, इस नियम का उपयोग करना है। ठीक है, ये जो है ना ये डी वन कहलाएगा और एक जो है ये डी टू कहलाएगा। ठीक है, क्योंकि विकर्णों का मान दिया है तो विकर्ण को हम क्या कहते हैं, और दिया क्या है, दिया है प्रथम विकर्ण। प्रथम विकर्ण का मान कितना दिया है, चौबीस सेंटीमीटर, चौबीस सेंटीमीटर। और द्वितीय विकर्ण, द्वितीय विकर्ण इसका मान दिया है दस सेंटीमीटर। ठीक है, दस सेंटीमीटर द्वितीय विकर्ण और प्रथम विकर्ण चौबीस सेंटीमीटर दिया हुआ है। ठीक है, अब इन मानों को यहाँ पे रख देते हैं। प्रथम विकर्ण मतलब डी वन और द्वितीय विकर्ण मतलब डी टू, तो वन अपान टू गुणित चौबीस गुणित दस, दो एकम दो पंचे कट गया और पांच गुणित चौबीस कर देते हैं। तो पांच गुणित चौबीस कितना होगा, पांच चौक बीस, दो हासिल पांच दूनी दस और दो बारह, एक सौ बीस हो जाएगा। ठीक है, एक सौ बीस वर्ग सेंटीमीटर क्या प्राप्त हुआ, उत्तर प्राप्त हुआ। ठीक, ये बन गया। दूसरा देखते हैं, दूसरा प्रश्न देखो, सेम टू सेम इसका भी सॉल्यूशन वही होगा क्योंकि ये भी समचतुर्भुज का है। एक भुजा सात दशमलव पांच सेंटीमीटर और शीर्ष की लंब कितना है, लंब दिया है पांच सेंटीमीटर। ठीक है, तो इसका क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो क्षेत्रफल ज्ञात करना है तो देखो इसको कैसे बनाना है। यहाँ पे जो प्रश्न है ना थोड़ा सा चेंजेस है क्योंकि यहाँ पे भुजा दिया है और शीर्ष लंब दिया है ना, विकर्ण नहीं दिया है। तो विकर्ण नहीं दिया मतलब इसके जैसा हल तो होगा ही नहीं, लेकिन चित्र जो है वो सेम रहेगा। चित्र मैं सेम कर लेता हूँ। ठीक है, इस तरह से, ठीक है, इस तरह से कर लेते हैं।
सात दशमलव पाँच जो दिया है, ठीक है, एक भुजा का मान है, ये एक भुजा है सात दशमलव पाँच, और लंब जो है लंबाई चार मान लो, चार इस तरह से, ठीक है, दिया है। तो जो एक भुजा का जो मान है, ठीक है, एक भुजा बराबर सात दशमलव पाँच, या इसको हम कैसे लिख सकते हैं, इसको पचहत्तर बटे दस लिख सकते हैं, दशमलव का एक और पांच को जीरो लिखेंगे, ठीक है, तो पचहत्तर बटे दस हम इसे लिख सकते हैं। अब दूसरा जो मान दिया है वो दिया है शीर्ष लंब दिया है, शीर्ष लंब का मान कितना है, चार सेंटीमीटर, यहाँ भी सेंटीमीटर लिख लो, ठीक है। अब क्षेत्रफल का सूत्र लगा देते हैं, तो सम चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणित चौड़ाई, ठीक है। तो मानों को रख देते हैं, एक लंबाई एक चौड़ाई है, तो यहाँ पे पचहत्तर बटे दस और एक को हम चार लिख लेते हैं, ठीक है। इस तरह से दो दूनी दो पंचे, पांच एकम पांच दूनी और दो और पांच, पांच पंचे, पच्चीस दूनी कितना हो गया, पच्चीस दूनी पचास, ये आ गया पचास वर्ग, एक सेकंड पचास क्यों रहेगा, यहाँ पे इसे हमने दस बनाया ना, तो दो और ये, ये जो दो बचा है, ठीक है, दो दूनी और दो पंचे, ठीक है, और ये पचहत्तर बना था, तो पाँच दूनी एक पाँच, ठीक है, एक तीन है, दो और ये तीन, तेईस हो जाएगा, ठीक है। तेईस दूनी कितना होता है, तेईस दूनी तीस दूनी साठ, एक मिनट गलती कहाँ पे है, पाँच एकम, देखो यहाँ पे गलती क्या हुआ है, मैं तीन से इसे डिवाइड कर रहा था इसलिए गलती हो रहा था, डिवाइड करने को ध्यान देना ना, गलती होगा ऐसे में। पाँच एकम पाँच, एक बार जाएगा, ठीक है, यहाँ पे लिख लेता हूँ एक बार, दो और पाँच, पाँच पंचे, ठीक है, तो पंद्रह गुनी दो, तो पंद्रह दूनी तीस, ये हो गया तीस हो गया, ठीक है, तीस वर्ग सेंटीमीटर, ठीक। अब ये सही है, मैं तीन समझ रहा था, इसे दोबारा भी हल कर रहा था, उस समय भी मैं इसे पांच से भाग नहीं दे रहा था, तीन से भाग दे रहा था, इसीलिए गलती हो रहा था ना। चलो आगे देखते हैं। इसके बाद देखो नेक्स्ट प्रश्न मैं दिखाता हूं आपको, तीसरा प्रश्न देखो। तीसरा प्रश्न क्या है, समलंब चतुर्भुज की बात किया इस बार, और समलंब चतुर्भुज के समांतर भुजाएं क्या है, बीस और आठ है, और इसके बीच की दूरी कितनी है, बीस की बीच की दूरी बीस सेंटीमीटर है, तो इसका क्षेत्रफल निकालिए। तो समलंब चतुर्भुज की आकृति आपको पता है नहीं ना, तो मैं बता देता हूं समलंब चतुर्भुज दिखता कैसे है। देखो समलंब चतुर्भुज जो है कुछ इस प्रकार से दिखता है, ये समांतर भुजा है, ये भी समांतर, दोनों एक ही दिशा में जा रहा है, ठीक है, इस तरह से। और ये रहा, ऐसा कुछ दिखता है। कई बार क्या होता है, ये ऐसा भी दिखाई देता है, ऐसा, एक सेकेंड मैं दिखा रहा हूँ, ठीक है, ऐसा भी दिखाई देता है, ये भी समलंब चतुर्भुज है, ठीक है। तो ये और ये दोनों आकृति अगर आपको दिखाई देता है तो ये समलंब चतुर्भुज ही कहलाता है। बड़ा वाला जो भुजा है वो 20 सेंटीमीटर था, ठीक है, तो नाम यहाँ पे 20 सेंटीमीटर दे देते हैं, 20 सेंटीमीटर, और एक 8 था तो ऊपर को 8 सेंटीमीटर। यहाँ भी वैसे ही कर सकते हो, ये बड़ा है तो 20 सेंटीमीटर और इसे हम 8 सेंटीमीटर नाम दे देते हैं। और ये जो ऊंचाई है ना, ये वाला, ये वाला हिस्सा यहाँ से हम नापते हैं, और इसका तो ठीक है, ठीक है, इसे सही नापा जा रहा है, लेकिन इसे गलत नापा जा रहा था। तो 12 सेंटीमीटर यहाँ से यहाँ की ऊंचाई और इसकी ऊंचाई 12 सेंटीमीटर इस तरह से। समझ में आ गया। तो हम इस वाले आकृति का उपयोग करें, आकृति कोई भी यूज कर लो, हमारा उत्तर तो सेम ही आएगा, ठीक है। अब जो दिया है वो सारे टॉपिक आप लोग लिख लेना, दिया है कह के, ठीक है, दिया है कह के 12, 8 और ये 20 को लिख लेना। डायरेक्ट मैं आता हूँ इसके क्षेत्रफल में। तो समलंब चतुर्भुज, शॉर्टकट में लिखता हूँ समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल, ठीक है, क्या होता है समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल? तो इसका क्षेत्रफल होता है वन अपान टू गुणित एच गुणित, ये दोनों जुड़ जाता है, ठीक है, ये लंबाई प्लस चौड़ाई, एक सेकंड यहाँ पे नहीं लिखेंगे, नीचे में करते हैं, जगह कम है, वन अपान टू, ठीक है, ऊंचाई गुणित लंबाई प्लस चौड़ाई, इस तरह से जुड़ जाएगा ये दोनों मान, ठीक है। अब इनके मानों को रख लेते हैं, तो वन अपान टू, ऊंचाई का मान कितना है बारह, तो ये रहा बारह, लंबाई बीस ले लो बड़े वाले को, और इसमें आठ को जोड़ देना है, ये आठ जुड़ जाएगा इस तरह से, तो ये हो जाएगा वन अपान टू गुणित बारह गुणित बीस और आठ कितना हो गया अट्ठाईस, दो एकम दो छक्के, भाग दे दो, छह और अट्ठाईस को जब भाग दोगे तो कितना आएगा, छह और अट्ठाईस को भाग देंगे तो एक मिनट ना, इसका उत्तर आ जाएगा आठ छक्के अड़तालीस का आठ हासिल आई चार, और छह दूनी बारह, और बारह और चार कितना हो जाएगा सोलह, तो ये हो जाएगा एक सौ अड़सठ। और इसे किसमें बनाने के लिए कहा है, मीटर में, अगर मीटर में कहता तो ठीक है, यहाँ पे सेंटीमीटर में ही लिख लेते हैं, ठीक है, सेंटीमीटर स्क्वायर इस तरह से, ठीक है। तो ये क्या है, इसका आंसर है। अगर इसे मीटर में चेंज करने के लिए कहता तो सौ से भाग दे दो, तो सौ से भाग दो तो एक दशमलव छह आठ आ जाएगा, तो क्या होगा, वर्ग मीटर में बदल जाएगा इस तरह से। तो अगर आपके बुक में वर्ग मीटर में उत्तर दिया होगा तो सौ से इसे डिवाइड कर दोगे, सेंटीमीटर को बदलने के लिए मीटर में बदलोगे तो सौ से ही भाग दोगे ना, तभी तो आएगा। तो इस तरह से ये उत्तर प्राप्त होगा। चलो आगे देखते हैं। इसके बाद मैं आपको दिखा देता हूं चौथा प्रश्न।
देखो ये वाला प्रश्न, यहाँ पे आधार दिया है, ठीक है, और ये क्या है, ये समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है ना, तो ये दोनों क्या है, ये दोनों जुड़ जाएगा, जुड़ने के बाद इसके साथ गुणा हो जाएगा। तो मैं डायरेक्ट अब हल करता हूँ, ठीक है, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। देखो वन अपान टू, ठीक है, यहाँ पे आ जाती है पूरा फॉर्मेलिटी आप लोग निभा लेना, ठीक है, जो फॉर्मेलिटी दिया है। सीधा हम क्षेत्रफल पे आते हैं, वन अपान टू गुणित एच, एच का मान कितना है, देखो एक दशमलव पाँच, एक दशमलव पाँच यहाँ पे दिया है, B one plus B two, लंबाई और ये चौड़ाई है, दोनों को जोड़ देंगे तो तीस और चौबीस को जोड़ दो, तो देखो जोड़ दिया इन्होंने, ये रहा, ठीक है, जोड़ेंगे तो क्या कितना होगा, चौवन दशमलव चार। अब इन दोनों को पहले गुणा कर लो या फिर डिवाइड करना चाहते हो तो डिवाइड कर सकते हो। दो से इसको डिवाइड कर दिया है तो दो से डिवाइड करके सत्ताईस दशमलव दो ला दिया है, और इसके बाद अंत में इन दोनों को गुणा करके चालीस दशमलव आठ जीरो वर्ग मीटर वर्ग सेंटीमीटर उत्तर लाया, ठीक है। देखो इसके बाद आते हैं पांचवा प्रश्न, एक समलंब चतुर्भुज कह रहा है का क्षेत्रफल दिया है और ऊंचाई दिया है इस बार, और क्या दिया है, और यहाँ पे एक, यहाँ पे और क्या है, समान, हाँ, समांतर भुजाओं में से यदि एक दूसरे से छह सेंटीमीटर अधिक हो, मतलब एक को अगर x मानोगे तो दूसरा x प्लस छह हो जाएगा, ठीक है। तो ये फॉर्मेलिटी आपको निभाना है, कुछ दिया है कह के लिख लेना, ठीक है, यहाँ पे दिखा, दिखाई दे रहा होगा। अब देखो मैं आपको दिखाता हूँ, जो मैं कहना चाहता हूँ वो चीज यहाँ पे लिखा हुआ है। देखो एक को x माना है और दूसरी भुजा को ये माना है। क्या करते हैं, इन दोनों को जोड़ते हैं ना, तो जोड़ देना है और h के साथ क्या करना है, गुणा कर देना है। H का मान सात है और 105 क्षेत्रफल, तो यहाँ पे रखेंगे 105। बस अब क्या करना है, अब इसको हल कर देना है। हल करोगे तो उत्तर आ जाएगा। तो ये हल अब आप खुद करके देखना, x का मान निकल जाएगा, x का मान बारह आएगा, बारह आएगा तो प्रथम भुजा का मान बारह और द्वितीय भुजा का मान बारह प्लस छह मतलब अट्ठारह प्राप्त होगा, ठीक है। तो इस तरह से प्रश्नावली चौदह दशमलव तीन भी कंप्लीट हो गया।